हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sankalp coaching Ganganagar को और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी आने वाली नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे सबसे पहले।
हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में खान सुरक्षा और खान परीक्षण के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑस्ट्रेलिया। ये अभी हाल ही में खान सुरक्षा और खान परीक्षण के लिए भारत ने ऑस्ट्रेलिया के साथ समझौता किया है। ऑस्ट्रेलिया जिसकी राजधानी है कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया विश्व का क्षेत्रफल की दृष्टि से छठा बड़ा देश है, छठवां बड़ा देश है। सातवां आपको पता ही है भारत है, और सबसे बड़ा देश है रूस, फिर कनाडा, चीन, अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, और सातवां हमारे भारत का स्थान है। तो छठा बड़ा देश है क्षेत्रफल में ऑस्ट्रेलिया। और जब हम राजस्थान के जिला दर्शन देखते हैं तो उदयपुर जिले की आकृति ऑस्ट्रेलिया के जैसी है। उदयपुर जिले की आकृति ऑस्ट्रेलिया के जैसी है। और खान और सुरक्षा, खान सुरक्षा और खान परीक्षण के लिए भारत ने ऑस्ट्रेलिया के साथ एक समझौता किया है। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जय किसान ऋण मुक्ति योजना शुरू की है? जय किसान ऋण मुक्ति योजना किस राज्य के मुख्यमंत्री ने शुरू की है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री कमलनाथ ने जय किसान ऋण मुक्ति योजना की शुरुआत की है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है मध्य प्रदेश। कि मध्य प्रदेश के जो सीएम हैं कमलनाथ, उन्होंने जय किसान ऋण मुक्ति योजना की शुरुआत की। पचास हजार करोड़ की इस योजना से पचपन लाख छोटे व सीमांत किसानों को फायदा मिलेगा। पचास हजार करोड़ की यह योजना है जिसमें पचपन लाख लोगों को, किसानों को, छोटे व सीमांत किसानों को फायदा इससे होगा। मध्य प्रदेश जिसकी राजधानी है भोपाल। मध्य प्रदेश जिसकी राजधानी है भोपाल। मध्य प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से वर्तमान में भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है। पहला सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। कभी राजस्थान से पहले मध्य प्रदेश भारत का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य होता था, परंतु हुआ क्या कि मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ एक नवंबर 2000 को अलग होकर के 26वां राज्य बन गया और उसके बाद एमपी का क्षेत्रफल में दूसरा स्थान हो गया। आज क्षेत्रफल की दृष्टि से पहला स्थान भारत में राजस्थान का, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा महाराष्ट्र और चौथा उत्तर प्रदेश का है। चौथा स्थान उत्तर प्रदेश का है।
हमारा तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में ऑस्कर वाइल्ड अवार्ड के लिए किसे चुना गया है? ऑस्कर वाइल्ड अवार्ड के लिए किसे चुना गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ग्लेन क्लोज को, कि अभी हाल ही में ग्लेन क्लोज को ऑस्कर वाइल्ड अवार्ड के लिए चुना गया। जो ग्लेन क्लोज है इन्हें चौदहवें ऑस्कर वाइल्ड अवार्ड के लिए चुना गया है। ग्लेन क्लोज एक अनुभवी अभिनेत्री भी है, अनुभवी अभिनेत्री है जिन्हें चौदहवें ऑस्कर वाइल्ड अवार्ड के लिए चुना गया है। तो आपको इसमें आंसर याद रखना है ग्लेन क्लोज। हमारा चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में महा एग्रीटेक परियोजना किस राज्य के मुख्यमंत्री ने शुरू की है? महा एग्रीटेक परियोजना किस राज्य के मुख्यमंत्री ने शुरू की है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है महाराष्ट्र। कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री, अभी हाल ही में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने महा एग्रीटेक परियोजना की शुरुआत की है। इस परियोजना की शुरुआत इसरो के सहयोग से महाराष्ट्र सरकार ने की है। ये जो परियोजना शुरू हुई है ये इसरो के सहयोग से शुरू हुई है। महा एग्रीटेक जो परियोजना है इसका प्रमुख कार्य है फसल की बुआई से लेकर फसल की कटाई तक जितना भी प्रोसेस होता है उसके ऊपर ड्रोन से नज़र रखना। हमारा पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में वन प्रबंधन परियोजना का शुभारंभ किस राज्य ने किया है? वन प्रबंधन परियोजना का शुभारंभ किस राज्य ने किया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है त्रिपुरा। कि अभी हाल ही में त्रिपुरा में वन प्रबंधन परियोजना का शुभारंभ किया गया। वनों को और बेहतर बनाने में ये परियोजना हेल्प करेगी। वनों को और बेहतर बनाने में यह परियोजना अपनी भूमिका निभाएगी। त्रिपुरा जिसकी राजधानी अगरतला है, त्रिपुरा जिसकी राजधानी अगरतला है, त्रिपुरा तीसरा भारत का सबसे छोटा राज्य है। त्रिपुरा तीसरा भारत का सबसे छोटा राज्य है। अगर भारत के तीन छोटे राज्य याद रखने हो तो G S T, G for Goa, S for Sikkim, T for Tripura. Tripura जिसकी राजधानी है अगरतला, त्रिपुरा तीसरा भारत का सबसे छोटा राज्य है। त्रिपुरा की बांग्लादेश के तीन ओर से सीमा लगती है। त्रिपुरा की सीमा बांग्लादेश के तीन ओर से लगती है।
हमारा छठा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सातवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष खिताब, सातवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष खिताब जीता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है नोवाक जोकोविच। कि अभी हाल ही में नोवाक जोकोविच ने सातवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष खिताब जीता है। अब कल को पूछा जाए कि इन्होंने किसको हराया था इसके अंदर, तो इन्होंने राफेल नडाल को हराया था। अभी हाल ही में नोवाक जोकोविच ने राफेल नडाल को हरा करके सातवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन खिताब जीता है। नोवाक जोकोविच सर्बिया के खिलाड़ी हैं। कि नोवाक जोकोविच किस देश के खिलाड़ी हैं? तो आंसर है सर्बिया। नोवाक जोकोविच जो सातवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष विजेता रहे हैं वो सर्बिया के खिलाड़ी हैं। हमारा सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने किस शब्द को 2018 का हिंदी वर्ड ऑफ द ईयर चुना है? ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने किस शब्द को 2018 का हिंदी वर्ड ऑफ द ईयर? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है नारी शक्ति। कि नारी शक्ति को Hindi word of the year चुना है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने 2018 का। तो अभी हाल ही में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने Hindi word of the year नारी शक्ति को चुना। कल को आपसे ये पूछा जाए कि आप ये बताइए ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने किस शब्द को 2018 का English word of the year चुना, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है टॉक्सिक। टॉक्सिक शब्द को Hindi word English word of the year चुना गया है 2018 में। हमारा आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में ऑपरेशन ओलंपिक किस राज्य में शुरू हुआ है? हाल ही में ऑपरेशन ओलंपिक किस राज्य में शुरू हुआ है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है केरल। कि अभी हाल ही में केरल के अंदर ऑपरेशन ओलंपिक शुरू हुआ है। जो ये ऑपरेशन ओलंपिक शुरू हुआ है केरल के अंदर, इसके अंतर्गत क्या है कि 11 विषयों में जो ओलंपिक के 11 सब्जेक्ट होते हैं, चाहे वो रनिंग हो जो भी, तो 11 विषयों में एथलीट को ट्रेनिंग दी जाएगी और ये ट्रेनिंग भारतीय और विदेशी कोच के द्वारा दी जाएगी। जब बात चल रही है केरल की, तो केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम। केरल की दो विशेषता है कि केरल में एक तो शांत घाटी, ये शांत घाटी का संबंध किस राज्य से है? केरल। पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य कौन से राज्य में है? तो केरल के अंदर है। केरल जिसकी राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल भारत का वो राज्य है जो भारत में सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य है, सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला राज्य है, सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला राज्य है।
हमारा नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने गन्ने को, गन्ने के रस को राष्ट्रीय पेय घोषित किया है? हाल ही में किस देश ने गन्ने के रस को राष्ट्रीय पेय घोषित किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है पाकिस्तान, कि अभी हाल ही में पाकिस्तान ने गन्ने के रस को राष्ट्रीय पेय घोषित किया है। हमारा दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने L R S A M Barak आठ, बराक एट का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ से किया? यह भी हाल ही में डीआरडीओ ने एल आर एस ए एम का बराक एट का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ से किया? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है उड़ीसा, कि उड़ीसा से डीआरडीओ ने L R S A M Barak eight का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। एल आर एस ए एम की फुल फॉर्म है long range surface to air missile, जिस बराक एट जिसका अभी हाल ही में सफलतापूर्वक परीक्षण उड़ीसा से किया गया है। उड़ीसा जिसकी राजधानी भुवनेश्वर है। वो जो जिसका आंसर आप सबको बताना था, ये क्वेश्चन था, हाल ही में किस देश ने दुनिया के पहले कृत्रिम उल्का वर्षा के लिए उपग्रह लॉन्च किया है? क्वेश्चन था कि किस देश ने दुनिया के पहले कृत्रिम उल्का वर्षा के लिए उपग्रह लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर था वो था जापान, कि जापान ने पहले कृत्रिम उल्का वर्षा के लिए उपग्रह लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था जापान, जो आप सबको बताना था। तो इस क्वेश्चन का सबसे पहले सही आंसर दिया अमन चाहर। अमन चाहर आपको बधाई हो। दूसरी बार इसका सही आंसर दिया है, दूसरा नंबर है सुभाष मोहिल ने, को भी बधाई। सबसे पहले अमन चाहर ने आंसर दिया और दूसरी बार दिया था सुभाष मोहिल ने आंसर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में के माध्यम से बताना है, जो भी पहले बताएगा उसका नाम यहाँ पे अनाउंस होगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए है कि हाल ही में आध्यात्मिक सर्किट परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया गया है? आध्यात्मिक सर्किट परियोजना का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। जिसने अभी तक sankalp coaching Ganganagar YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे आगे से आगे अपने जितने व्हाट्सएप ग्रुप हैं उन सब में शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। कोई सुझाव हो तो आप सुझाव दें, हम उनके ऊपर ज़रूर गौर करेंगे।
सोमवार से शनिवार तक रेगुलर आपको इंडिया वर्ल्ड का Current Affairs मिलता रहेगा। राजस्थान का एक स्पेशल गुरुवार को हम एक Current Affairs का पोर्शन लेकर आएंगे जिसमें 20 से 25 क्वेश्चन होंगे। पूरे हफ्ते का उसके अंदर करंट का मैटर होगा, आप उसको भी पूरा स्टडी करें। और वही संडे को आपका टेस्ट रहेगा। टेस्ट का टाइमिंग वगैरह अब की बार हम आपको सारा बता देंगे, आपका दोपहर का समय हम ख़राब नहीं करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो आप सब ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में खान सुरक्षा और खान परीक्षण के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के साथ खान सुरक्षा और खान परीक्षण के लिए समझौता किया है भारत ने। जैसे मैं क्वेश्चन बोलता हूँ आपके दिमाग में आंसर चलता रहना चाहिए। हमारा दूसरा क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जय किसान ऋण मुक्ति योजना शुरू की? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है मध्य प्रदेश। इस क्वेश्चन का सही आंसर है मध्य प्रदेश, जिसने जय किसान ऋण मुक्ति योजना शुरू की। हमारा तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में ऑस्कर वाइल्ड अवार्ड के लिए किसे चुना गया? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ग्लेन क्लोज को ऑस्कर वाइल्ड अवार्ड के लिए चुना गया। हमारा चौथा क्वेश्चन, हाल ही में महा एग्रीटेक परियोजना किस राज्य के मुख्यमंत्री ने शुरू की? महा एग्रीटेक परियोजना, तो यह परियोजना महाराष्ट्र सरकार के द्वारा शुरू की गई है। महा एग्रीटेक परियोजना महाराष्ट्र सरकार के द्वारा शुरू की गई। हमारा पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में वन प्रबंधन परियोजना का शुभारंभ किस राज्य ने किया? वन प्रबंधन परियोजना का शुभारंभ त्रिपुरा ने किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है त्रिपुरा। हमारा छठा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सातवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष खिताब जीता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ने सातवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष का खिताब जीता है। हमारा सातवां क्वेश्चन, हाल ही में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने किस शब्द को 2018 का Hindi word of the year चुना है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है नारी शक्ति। हमारा आठवां क्वेश्चन, हाल ही में ऑपरेशन ओलंपिक किस राज्य में शुरू हुआ? ऑपरेशन ओलंपिक किस राज्य में शुरू हुआ? तो इस क्वेश्चन का आंसर है केरल।
हमारा नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने गन्ने के रस को राष्ट्रीय पेय घोषित किया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है पाकिस्तान। हमारा दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने L R S A M Barak eight का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ से किया है? तो इस दसवें क्वेश्चन का आंसर है उड़ीसा। तो ये दस क्वेश्चन थे जिनकी डिटेल आपको पहले बता दी गई। जब भी मैं क्वेश्चन बोलता हूँ आप साथ साथ में रिपीट करते हैं तो आपको और अच्छा इसको याद कर सकते हो, आप और अच्छा इसको याद कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।